सरकार में की है ये रैली में मैं अमसित करुआ भाते जन्ता पार्टी के राश्ट्रे अजक्ष परमादानिय श्री नितिम जटगरी जी को दिवाएं और इस महात अगराम का शंक नाथ जड़े ल्ड़े के काराज जेक्ष शर्दे अरवानी जी संयोज एक्षरद जी महिंच पर उपस्तित लोग सभा में विपक्ष के नेता अधर्णिय सुश्मा जी राज्य सवा में विपक्ष के नेता अरोंजी मंच पर उपस्तित सभी इंडिये के गज़क पक्षों के संबानिय नेता अगर और उपस्तित भाई और बैनों कि पचीस साल पहले कि उन्नीस सो पचासी में मुंबही में कॉंग्रेस का दिवेशन हुआ था और कॉंग्रेस शताती सवारों में पर ये राजियू गांदी जी का भाशन था उनके भाशन की मुझे यादा आई और उनने भाशन में कहा था कि देज भर के लाको आम कॉंग्रेसी कारेकरता कॉंग्रेस की नीती और कारेकरम को लेकर खुभ उत्साइब है लेकिन वे लागार है क्योंकि उनके ऊपर ताकद और प्रहौश हाली दलाल सवार है कि जो बात राजू गांदी जी नहीं सो पतासी में कहीं थी कि वही बाद आज देखने के लिए फिर से मिल रही है कि स्वाधिनता के बाद देश के इतिहास में कि अगर कोई सबसे बड़ा गोटाल अगर हुआ है तो इस साल में यह सब गोटाले वामरेस और यूपी अपार्दिय ने किये कि यह बादिया जंदा पाड़े में आरुप नहीं लगा यह इंडिया ने आरुप नहीं लगा तो केम्रा सरकार को जो सीएजी है कि अपने रिपोर्ट में कहा है कि टूजी स्टक्रम में एक लाग शत्र हजार करोड रुपए का घोटाला हुआ है यह कहने वाली भार्दिया जंदापार्थी और एंडिया नहीं है कोई यहां बेटी में विपक्षिपार्थिया नहीं है यह सीएजी ने अपने होने कि फ्रां मंत्री जा जाव दो आप कहते हैं कि आप ना कोई कसूर नहीं कर अब लेकर अफ़ीं कर पाते कीजर की पकूद्व लगता की पत्नी कराद लिए तो प्याज के भाव देखकर उसके भी आखों में आसु आते और उपनान मंत्री के नाम से चिला पी रहती ग्य प्रगान मंत्री जी बताइए कि कॉमन वेल्स गेम में जो गोटा लेगे उसके हर फाइल पर आपने साइंग की है यह नहीं कि इस्पेंटीचर फाइनांस कमिटी जो मंत्रियों कि उन्होंने हर फाइल को मंजुरी दी है कि नहीं दी है हुआ है ऐस फ्रकार से गढ़ेट लगागातार बढ़ते गया उस ऑधी बजचेट को साइनाश मिनिस्टर और ग्रूप ऑपिंनिस्टर और प्यमओ के चाबिनेंट ने हर समय एप्रूल दीया है मजुरी है कि नहीं है कि अगर आप में मंजुरी भी है तो आप जिम्मेदार नहीं है कि काम हुआ कि मैंने इसाब किया कि 75 यार लोगों को बाइटने के लिए स्केडियम मना दो बाइद दो मिट के जगार एक त्थी को रखे तो तीन लाग फुट होती है कि एक लाग फुट करिडर के लिए छोड़ दीजिए एक लाग रुप फावर कर दीजिए पार्च लाग को अगर वायुस्ता होटेल भी बनाना है तो केवल 200 क्रोड रुपए खर्चा आता है प्रदान मत्री जी जरहारलाल नेरु स्टेडियम को नया नहीं बनाया गया उसका केवल रिनीवेशन किया तो 980 जरोड रुपए खर्चा हो ले जो उपर में जो कप्ड़ा लगा लगाया गया वो अमरीका से लाया गया सिलाई मेक्सिको में हुई जो जैज गोर्ड लाए वा स्वीज अर्लंड रुपए रोग जर्मनी से लाई कंसल्टेंट ऑस्टेलियम था मजदूर ऑस्टेल लिया के ते और संटार्स को टाइम भी ऑस्टेलिया की लगी और 980 क्रोड रुपए का चुना हिंदुस्तान की ज जो आप दो जब्मेदार कोंद हैं तो जी इस बत्रम में जब मारान के जो पत्र प्रकाशित हुए है उसमें उन्हें प्रहान मंत्री को लिखा है आब किए मिनिस्ट्र हमारे पास है इसा बूख आप मिनिस्टर में पर बति और अ कि मारान की प्राइब मीनिस्टर के पास प्र प्रदायन सच्चु के पास तो उसको प्रधान सच्वनी ने प्रधान मंत्री के आदेश पर मंजूर की उधी इसका जवाद नंद मोह सिंग जी आप जनता के सामने पीजिए कि कॉमन वेल गेम में भरक्टाचार करने वाले मंत्री कॉंग्रेस के कॉमन वेल गेम में आयोजन सभीती में सभी नेता बड़े से बुले काम करने वाले कॉंग्रेस के सब्सक्राइब करोड का चुरा लगया प्रसार भारती की केस अब ने उठाए वो लाली को भी निलम दिख किया गया कि अनेयर प्रकार के घोटाले सामने आये जिसका तंबंद सक्राइब कॉंग्रेस यूपी यू के मिनिस्टर के साथ और सुनियाजी कैईति에 कि हमारा अख्यान सब्सक्राइब करने वाले कॉमनवेल्स गेम में कॉग्रेस के मंत्री है ग्रूप परिश्टे से अगर यह तक्या सामने आते वीडिया लेकर आती है हम लोग लेकर आते हैं तो हमारा दोश्काइस का जवाद दो कि तूजी स्पेक्रम को मंजूरी किस ले दी कि फाइनाशल एप्रूल किसने दिया प्राइजिंग का क्लास उसमें किसने निकाना चोनिया जी मैं आपको पुछना चाहता हूं आप आपके अधिवेश्ट में होरे नाम से चिला रही है कि मुझे बताइए ये चूजी स्पेक्रम में घोताले करने वाली सरकार कॉंग्रेस की मंत्री कॉंग्रेस के निकने सरकार के वहीं का कॉमन वेल गेम में पर्जेस करने वाले नेता कॉंगरेस के सब अधिकर आपकी इंवालमेंट के और आप करेंगे के वाप यूपी चैर परसन है आपके देश्चू परकार बनी है और आपके देश्चू के बने बने में सरकार के मंत्री बख्म 900-2 के बार देश सो रूतने के लिए करोलों के रखताचार रहे हैं आप यह आपका इसमें कोई रोक्रागि आपकी इसकोई दागे और वbaar से we可以 में और उपर से शुर मचा रहा हÍ व मुझे पत्रकार ने पूचा कि का रिज्वेशन क्या है तो मैंने जवाब दीचा दिया कि चोर मचाए शोर वेसी कहानी है इस देश को लगातार लुटा गया है मुंबई के अगर सोसाइटी में कांगिल के शाहिदों के लिए जमिन आरक चिंथी कांगरेस के उस समय के मुख्यमंते ने तीन फ्लैक अपने रिष्टदारों को अलाग किये और उस सोसाइटी में सत्तर परसेंट लोग कांगरेस के है शहीदों के नाम पर आपने इसको लूटा है जवाब दोस्तुनिया जी इसमें हमारा संबन क्या है आपके नेतुर्सों में लूट चल रही है कारगीर के शहीदों के नाम पर और आप ऊपर से भाषण दे रही है कि अरे लटने की बात छोड़ो जो आपकी सरकारे आपके मंत्री है जो प्रस्ताचार कर रहे हुं को आप रोक नहीं सकती जो खुले रुप से देश को लूट रहे हैं आप किस्ते लग तर दो घर में व्यव्य प्रस्ताचारय को बाद मिटालो और ब्रताचार को रोखो तब आपको अधिकार है लेकिक अधिकारे व्यक्ताचार के खिलाब कुलने का कि बहुत हुआ है कि कहानिया इत्ती बड़ी है कि एक कहानिया आपके सामने आती रहेगी कि मैं जहनेवाद देना चाहता हूं सुष्मा जी को और उन जी को इस समस्थ के दोनों सवाग्रों में उन्हों कि जिस प्रकांस संग्रश्क्या आरं हमारे अन्डिये के सांसर के सभी पातियों के शरफची है शूचना के सब्सक्राइब करें और इस प्रीक की मांक्री आपको ग्युट सब्सक्राइब दाल में कुछ काला है या डाले ही काली है यह क्यों है क्यों ड़ते हो आपको क्यों चिंता है सुश्माजी ने सवाल पूचा प्रधायन मंत्री जी आपको सीवी सी की छॉबस साथ की अपॉइंट्मेंट के समय कि ईसकी विपख्षी नेता लीक रही है तिसे नोट लिख रही है कि ये दागी है इनको नियूक्ता मत करो वो नोट सुश्माजी इंडिकने के बाद भी एपांधार पुद्हां मंत्री को जो इपांधार पुद्हार मंत्री करके उनको मैं सवाल कुछना चाहता हूँ की पतरा है उसके बाद में आपको घ्राण में आया कि आपने घ्रती पर यह गलती आपने किसके इशारे पर की है इसके लिए कौन जिम्मेदार रहे हैं ऐसे एकने हजारों सवाद है सांसब में सवालों का जवाब नहीं मिला सांसब नहीं चली तरव अरवाने जी को और हमारे इंडिये के नेताओं को कहना पुदा यगर नोकतांसी इक मार्ग से अगर समसब में अगर हमारी आवाज देख सुनना चाहते हैं तो जनता की अदालत में जाकर हम संगर्श करेंगे बैन और भायो इस संगर्श की महासगराब की शुरुवात आज जुई है इसमें की दियूत के और देश को लुटे वहरी यह ल्ुटे रोगी यह जो पूरी वारात है इसका धुल्य बले राजा है पर इसे का मेन के लिए वाल बालत जो देश पूर्ग रहे हैं इह जहाँ मारात है जंए यह कान्ताचार की आय्ण जरारों सब्सक्राइब करेंगे इस सरकार के खिलाब संगर्ष करेंगे और यह नारा देंगे तक बदल दो ताज बदल दो रश्ताचारियों का राज बदल दो यही संगर्ष लेकर हमको आगे जाना है आप इस संगर्ष में अपनी भूमिकार को परिताकत के साथ इसमें आप कारे करिए यही आपसे आवहांत करता हूँ धन्यवाद जय हिंद्ट